अगर आपका हाइडोसील का ओपरेशन हुआ है तो उसके बाद आपका ये सवाल है कि क्या आप जिम कर सकते हैं या कितने दिनों के बाद जिम जा सकते हैं तो इस वेरी सिंपल कि कोई भी सरजरी जब होती है तो उसमें उसको पूरी तरीके से ठीक होने में कम से कम एक महीना तो लगता है जहां पर इसकिन में मालीजे जॉइंट लगाया है तो उस जॉइंट को अच्छे से जुड़ने में एक महीना तो लगता है और जहां पर ये ज अगर कुछ pressure पड़े तो वो हमारा जो जहां पर टाके लगें वो खुल ना जाए तो वो बहुत important है इसलिए उसमें कम से कम एक महीने का समय देना है आपको एक महीने के बाद आप normally जो भी normal activities होती हैं उनको कर सकते हैं बहुत safety के साथ उसमें एक important चीज ये भी है कि आप जो undergarmit use कर रहे हैं वो बहुत बड़ा प्ले जो बड़ा रोल प्ले करेगी because उसमें हमने पहले भी बताया था कि एक best underwear होना चाहिए जो कि आपके scrotum को hold करके रखे यानि आगे की तरफ को थोड़ा सा रखे तो मार लीजए ये दो लेक्स है आपके तो इस तरीके के लेक्स में क्या होता है कि जो बीच का हिसा जहां पर scrotum में तो उसमें जो underwear अच्छी brand की जो underweyrs होते है उसमें आगे cup type का बना होता है तो इनकी तरफ हलका सा hold करके रखता है जिससे की scrotum जो होते हैं वो जांगों की बीच में कभी दब बलकि थोड़ा सा आगे की अतर रहती है, वो थोड़ा सा इस टाइप से आगे, उसमें कप टाइप का बना होता है, तो वो आपको एक अच्छे ब्राण्ट में ही मिलेगा, अगर आप कोई भी अच्छे ब्राण्ट का अटरवेर खरीते हैं, चाहें आप V खरी दें या फिर ट्रंक खरी दें, बट मेरी सलह उसमें आपको V शेप की रही है, विकॉज V शेप जागों के बीच में जाकर अच्छे से उसकी जो फिटिंग होती है, बहुत अच्छे से आती है, तो अगर आपको ये सवाल है कि आप हाइड्रोसील के बाद जिम कर सकते हैं नहीं, तो बिल्कुल आप कर सकते हैं, बट एक अच्छे ब्राण्ट के अटरवेर के साथ, और दूसरी अक्टिविटीज भी आप कर सकते हैं, और उसमें भी आपका अटरवेर बहुत बड़ा रोल प्ले दरेगा, उस पर हमने अच्छे वीडियो बनाए हैं, आप उन वीडियोस को जरूर देखें, जिसे कि आपको इसकी पूरी जैनकार मिलें, वेल, नेक्स वीडियो में फिल्म मिलेंगे, झाए एक नेवी दूर टिल्टेखें, तिल ने कीप स्मालीओ, झाए एक एक नेक्स वीडियो.